Hello and welcome to Telly Talkies. दोस्तों, bigg Boss के घर के अंदर बिग बॉस ने करवाया ranking का टास्क और इस टास्क में यहाँ पर chahat Pandey अपने अधिकार के लिए लड़ी, लेकिन गलत हरकत फिर से कर दी eisha ने। eisha बहुत जलती है chahat से, तभी तो अविनाश की भी इतनी हिम्मत हो गई जो उसने ये कह दिया कि chahat Pandey मुझ पर मरती है, मुझसे प्यार करती है, मैंने भाव नहीं दिया तो इसीलिए फैल रही है। खैर, घर में ranking टास्क हुआ और ऐसे में विविन ने कहा मैं नंबर वन पर हूं और करणवीर ने कहा मैं नंबर वन पर हूं, लेकिन घर वाले वोट करने लगे कि करण और विविन में से कौन नंबर वन पर है। ऐसे में chahat ने अपनी आवाज उठाई और chahat ने कहा कि मैं किसी के लिए वोट क्यों करूं भाई, मैं हूं नंबर वन पर। अगर मैं नंबर वन पर नहीं हूं तो इस घर में कोई भी नंबर वन पर रहना डिजर्व नहीं करता। विविन डिसेना ये कहते हैं कि करणवीर की तो मुझे बात ही समझ नहीं आती, समझ ही नहीं आता कि ये नंबर वन पर कैसे आ सकता है, क्योंकि ये कब मजाक कर रहा होता है, कब सीरियस होता है, पता ही नहीं चलता। वहां दूसरी तरफ जब chahat अपने अधिकार के लिए लड़ती है और ये कहती है मैं नंबर वन पर हूं, तो कोई भी उसकी बात से एग्री नहीं करता और chahat कहती है तो मैं अपने आप को कोई भी ranking नहीं दूंगी, तुम सबसे ज्यादा कंटेंट देती हूं मैं, तुम सबसे ज्यादा मैं सही खेल रही हूं, अकेली खेल रही हूं, गुट में नहीं खेल रही, मैं भेड़ की तरह गुट बनाकर इस घर में नहीं घूम रही हूं, अकेली शेरनी की तरह खड़ी हूं। तुम लोग मेरी बेइज्जती करते हो, मुझसे बदतमीजी करते हो, तब भी मैं अपनी सोच को टस से मस नहीं होने देती, हार नहीं मानूंगी, रार नहीं ठानूंगी। वेल, जैसे ही chahat ने ये बोला, eisha के तो मिर्ची लग गई, क्योंकि chahat Pandey तो अटल बिहारी वाजपेयी जी की इन लाइनों को बोलकर कहीं ना कहीं घर में सन्नाटा फैला दिया था। उसके बाद सबसे बड़ा कदम उठाया eisha ने और उसने कहा कि मैं नंबर तीन पर हूं और chahat टॉप पांच में रहना डिजर्व नहीं करती। chahat इस घर में कुछ नहीं कर रही है, मैं एक बहुत बड़ी एक्ट्रेस हूं और मैं डिजर्व करती हूं नंबर पांच पे रहना, माफी चाहेंगे नंबर तीन पे रहना। क्यों? क्योंकि नंबर तीन मेरे लिए ही है और वैसे तो मैं नंबर वन पर होनी चाहिए हूं, लेकिन ठीक है नंबर वन पर रजत है, नंबर दो पर करण है, तो मैं अपने आप को नंबर तीन दूंगी और उससे नीचे मैं किसी कॉस्ट पे नहीं जाऊंगी। वेल, ऐसे में सभी घर वाले एक दूसरे से लड़ने लगे और bigg Boss ने फिर बड़ा फरमान सुनाया और अकल ठिकाने लगा दी eisha की। bigg Boss ने कहा कि आप लोग किसी भी फैसले पर, किसी भी नतीजे पर नहीं पहुंच पा रहे हैं और अब मैं आप लोगों को सबसे बड़ी सजा दूंगा, मैं आप लोगों को राशन ही नहीं दूंगा, खाना ही नहीं मिलेगा।
और उसके बाद बिग बॉस ने बुलाया चाहत पांडे को कन्फेशन रूम के अंदर। अब क्या होगा दोस्तों? क्या बिग बॉस देंगे चाहत पांडे को कोई बहुत बड़ी पावर? क्या लगता है आपको? आप अपनी राय हमें कमेंट्स में ज़रूर लिखकर बताएँ। वीडियो को लाइक और शेयर करना अपना भूलें।